Hello my dear parents, hope all of you are having a great week. So my dear parents, আমি আজকে আমাদের শেমরক আইসদের এই My Practice Book-এর পেজ নাম্বার 36 থেকে একটা অ্যাক্টিভিটি করাবো। সুতরাং আপনারা কিন্তু এই পেজটা এইরকমভাবে রেডি করে দেবেন, এইরকমভাবে অক্ষরগুলি আমাদের শেমরক আইসদের লিখে দেবেন। আমাদের শেমরক আইসরা কিন্তু আমার সঙ্গে আজকে এই অক্ষরগুলি লেখা প্র্যাকটিস করবে। Now flowers, अभी आप लोग बताओ कैसे हो, मेरे फ्लावर्स कैसे हैं? मैं जानती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे हो, है ना? ओके, और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। अच्छा फ्लावर्स, आप लोग बता सकते हो कि आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम My Practice Book से एक एक्टिविटी करेंगे। ओके, ये देखो My Practice Book, इस बुक को लेके जल्दी से आओ। ओके, और साथ में एक पेंसिल और इरेजर चाहिए, ठीक है? चलो अभी हम पेज ओपन कर ले। अभी इस बुक के पेज नंबर 3636 ओपन कर लो। ये कौन सी नंबर है मेरे साथ बोलो? 3636। Very good. लो फ्लावर्स, जल्दी से इस पेज को ओपन कर लो। ओके, अच्छा अभी चलो एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं। Are you ready for this activity? Then show me your thumbs up. Thumbs up दिखाओ। Very good. So let's get started. Now flowers everyone, page पर ध्यान दो। यहाँ पे देखो बहुत सारे अक्षर लिखा हुआ है, है ना? ये देखो, ये कौन से अक्षर है? आई। फिर क्या है? ओ, औ, अंग, अह, री। और एक बार रीड करो मेरे साथ। आई, ओ, औ, अंग, आह, री। Very good. अभी चलो हम लोग सभी अक्षर को लिखना अभ्यास करते हैं। पेंसिल ले लो आप लोग। ओके, सबसे पहले आई लिखेंगे। कैसे लिखना है ये देखो, यहाँ से एक खड़ी रेखा ऐसे निकाल के एक रेखा ऐसे निकालेंगे, फिर और एक खड़ी रेखा को ऐसे निकाल के हल्का सा घुमा देंगे, फिर मात्रा दे के यहाँ से एक रेखा निकालेंगे आई। आप लोग जानते हो, मेरे साथ लिखो। ओके, और एक बार लिखना है। देखो, एक खड़ी रेखा ऐसे निकाल के एक रेखा ऐसे घुमा देंगे, फिर और एक खड़ी रेखा ऐसे निकाल के ऐसे घुमा के मात्रा दे देंगे और ऐसे और एक रेखा निकालेंगे आई। ओके, अच्छा, उसके बाद कौन से अक्षर है? ओ। चलो हम लोग लिखते हैं कैसे। दो आधा गोल ऐसे निकालेंगे, फिर एक रेखा ऐसे निकाल के दो खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे और यहाँ से एक रेखा निकालेंगे ओ। और एक बार लिखो, दो आधा गोल ऐसे निकालना है, फिर ऐसे रेखा निकाल के दो खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे के ऐसे एक रेखा निकालेंगे ओ।
ओ के बाद कौन से अक्षर है? औ, है ना। चलो लिखते हैं कैसे। दो आधा गोल ऐसे निकालेंगे, फिर एक रेखा निकाल के दो खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे देंगे। फिर यहाँ से एक रेखा ऐसे निकालेंगे और एक रेखा ऐसे निकालेंगे, औ। ओके, चलो लिखो मेरे साथ। दो आधा गोल ऐसे निकालेंगे, फिर एक रेखा निकाल के दो खड़ी रेखा, फिर खड़ी रेखा को जोड़ देंगे मात्रा देके, फिर दो रेखा ऐसे निकालेंगे। ओके, औ। औ के बाद कौन से अक्षर आते हैं? अंग। अंग लिखना है। चलो सेम तरीके से दो आधा गोल निकाल के ऐसे एक रेखा निकाल के खड़ी रेखा मात्रा, और यहाँ पे सिर्फ एक बिंदु लगाना है, अंग। ओके, और एक बार लिखते हैं। चलो दो आधा गोल ऐसे निकालेंगे, फिर रेखा निकाल के ऐसे, फिर मात्रा दे के एक बिंदु लगाना है, अंग। अंग के बाद कौन से अक्षर है? आह। चलो ये लिख लेते हैं। दो आधा गोल ऐसे निकालेंगे, फिर एक रेखा निकालेंगे, फिर खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे के दो बिंदु लगाएंगे, आहा। ओके, और एक बार लिखते हैं। दो आधा गोल ऐसे निकालेंगे, फिर एक रेखा ऐसे निकाल के खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे के दो बिंदु जोड़ देंगे, आहा। ओके, आह के बाद कौन से अक्षर आते हैं? री। री लिख लेते हैं। चलो सबसे पहले खड़ी रेखा ऐसे निकालेंगे, फिर यहाँ से एक रेखा ऐसे निकाल के यहाँ से और एक रेखा ऐसे निकालेंगे, फिर ये जो दो रेखाओं के बीच में से एक रेखा ऐसे निकाल के ऐसे घुमा के ऐसे घुमा देंगे, फिर मात्रा दे देंगे, री। और एक बार लिखते हैं, एक खड़ी रेखा, फिर ऐसे दो रेखा निकालेंगे, दो रेखाओं के बीच से ऐसे एक रेखा ऐसे निकाल के घुमा के और एक बार घुमा देंगे, फिर मात्रा दे देंगे, री। ओके, चलो सो कितने सारे अक्षर आज हम लिखना अभ्यास किए हैं? आई, ओ, औ, अंग, आह, री। अभी सेम तरीके से बाकी अक्षर को आप लोग लिखना अभ्यास कर लो। ओके, আচ্ছা, আর প্যারেন্টসকে আমি রিকোয়েস্ট করব বাকি অক্ষরগুলি লেখার জন্য কিন্তু আপনারা অবশ্যই আমাদের শেমরক আইসদের হেল্প করবেন। আর যদি কোনো গাইডেন্সের প্রয়োজন হয় তাহলে কিন্তু এই রাইটিং পার্টটুকু আবার রিপ্লে করে দেবেন, সেটা দেখেই কিন্তু আমাদের শেমরক আইসরা লিখতে পারবে।
सो फ्लावर्स, आज हम क्या किए हैं? बहुत सारे अक्षर लिखना अभ्यास किए हैं। अभी आप लोगों तो घर में और अच्छे से लिखना अभ्यास करना होगा, है ना? नहीं तो कैसे याद रहेगा? ओके, अच्छा, और क्या करना है? ये जो एक्टिविटी आप लोग किए हो मेरे साथ, इस एक्टिविटी की एक फ़ोटो गूगल क्लासरूम में सबमिट कर देने के लिए मम्मा को या फिर पापा को बोलना होगा। ओके, अच्छा, now flowers, our class is over. Take care of yourself. Love you all. Say bye flowers. Bye bye.